महिलाओं के स्वास्थ्य सम्मान और सशक्तिकरण के साथ ही मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करने के प्रयासों में जुटी फाॅग्सी ने लंदन में अपनी जड़ें मजबूत की हैं। फाॅग्सी ने लंदन में अपनी नई शाखा का गठन किया है। फाॅग्सी की यह 245वीं शाखा है, जिसका निर्माण वर्तमान अध्यक्ष डॉक्टर जयदीप मल्होत्रा और पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर नरेंद्र मल्होत्रा के नेतृत्व में किया गया है। इस क्रम में लंदन और भारतीय डॉक्टरों के संयुक्त प्रशिक्षण कार्यक्रम भी आयोजित होने जा रहे हैं, जिसमें से पहला प्रशिक्षण कार्यक्रम आगरा में होगा। गत पांच जुलाई को लंदन में एक कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। यह काॅन्फ्रेंस राॅयल काॅलेज और साउथ एशियन फेडरेशन आॅफ आॅब्सटेट्रिक एंड गायनेकोलॉजी के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित की गई थी, जिसका हिस्सा आठ देश और उनके स्त्री एवं प्रसूति रोग संगठन रहे। साउथ एशिया डे में पहले दिन फाॅग्सी ने अपनी लंदन शाखा का गठन किया। इसमें भारतीय मूल के पैंसठ डॉक्टरों को शामिल किया गया है। लंदन से लौटने के बाद फाॅग्सी अध्यक्ष डॉक्टर जयदीप मल्होत्रा ने बताया कि लंदन में फाॅग्सी की 245वीं शाखा का गठन एक बड़ी उपलब्धि है। इससे न सिर्फ लंदन में रह रहे भारतीय नागरिकों को लाभ मिलेगा, बल्कि लंदन के चिकित्सक भारत में आकर भी अपनी सेवाएं प्रदान करेंगे। साथ ही भारतीय चिकित्सकों और लंदन में भारतीय मूल के चिकित्सकों के बीच आपसी ज्ञान साझा हो सकेगा। समय-समय पर संयुक्त प्रशिक्षण शिविर भी आयोजित किए जाएंगे, ताकि नवीन और तकनीकी ज्ञान का आदान-प्रदान कर मरीजों को लाभ पहुंचाया जा सके।
सो ये एक बहुत बड़ा उपलब्धि हम लोग अपने लिए समझते हैं कि हमारा जो काम है वो रिकग्नाइज हुआ है दुनिया में एट द टॉप लेवल. तो इनके साथ एक जॉइंट सम्मेलन हुआ जिसमें कि 300 डॉक्टर ये सात कंट्रीज़ के और 50 इंग्लैंड के डॉक्टर्स ने भाग लिया कि हम लोग आगे चल के महिला स्वास्थ्य के लिए एसडीजी जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, पहले मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स दुनिया ने बनाए थे कि 2015 तक ये ये कर पाएंगे, तो जब वो कुछ देश कर पाए कुछ नहीं कर पाए, तो अब 2030 तक इन गोल्स को कौन सा देश कैसे सस्टेन कर पाएगा महिला के लिए। तो इसमें जो गोल नंबर फोर और फाइव है वो महिला स्वास्थ्य से है, वो गायनेकोलॉजिस्ट के लिए। बाकी सारे गोल है, साक्षरता गोल है, सफाई अभियान है, खान पीन का है, नो हंगर है। सो इस पे हम लोग ने डिस्कस किया कि ये हम लोग कैसे, हमारी क्या जिम्मेवारी है और हम लोग क्या कर सकते हैं।
समारोह के दूसरे दिन तकनीकी सत्रों के साथ ही पैनल डिस्कशन हुए। इसमें पूछे गए सवालों के जवाब में सेशन की अध्यक्षता कर रहे आगरा के डॉक्टर नरेंद्र मल्होत्रा ने कहा, मात्र पाँच फीसदी महिलाएं ही मीनोपॉज के दौरान डॉक्टर से संपर्क करती हैं, यानी कि लगभग पिचानवे प्रतिशत महिलाएं मीनोपॉज के दौरान होने वाले प्रतिकूल बदलावों के साथ लगभग एक तिहाई जिंदगी गुजार देती हैं, जिसका असर चिड़चिड़ापन, नींद का न आना, याददाश्त कमजोर होना आदि परिवार के अन्य सदस्यों पर भी पड़ता है। हार्मोन थेरेपी के बारे में विस्तार से बताते हुए डॉक्टर नरेंद्र ने कहा कि आज ऐसे कई साधन हैं जिससे मीनोपॉज के दौरान होने वाले प्रतिकूल बदलाव के प्रभाव को कम कर महिलाएं 40 की उम्र के बाद बिंदास जिंदगी जी सकती हैं। डॉक्टर जयदीप मल्होत्रा ने प्रसव के सीजेरियन तरीके, और उसके परिणामों के बारे में विस्तार से जानकारी दी।